यह चड़वाएं, यह चड़वाएं, यह चड़वाएं, यह चड़वाएं, क्या फ्रेंट्स, आप भी Tempered Glass होगो लेके confusion में हो कि आपको अपने मोवाइल पे कौन सा Tempered Glass चड़वाना चाहिए, कौन सा Tempered Glass आपके मोवाइल के लिए बहतर है, आपकी मोवाइल की स्क्रीन को ग्लास प्रोटेक्ट करता है बहुत तरह की तरह की वराइटी आती है आप लोग कंफ्यूज हो जाते होगे कि पता निक कौन सा ग्लास बढ़िया है और मुझे अपने फॉन पे कौन सा ग्लास चड़ाना चाहिए आपको जो भी दुकान उनर आपको भूल देते हैं कि आपको अगे से इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग डिसाइट करोगी कि आपको अपने फॉन पे कौन सा ग्लास चड़वाना है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स में बात कहना चाहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आये या इस वीडियो को चैनल को subscribe कर लेना ताकि आने वाले टाइम में इसी तरह कि इस से रिलेटेटेड में वीडियो इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूं और अगर आपने चैनल मेरा subscribe कर रखा होगा तो आपको वीडियो सबसे पहले मिलेगी तो चलिए बढ़ते हैं आगे वीडियो में देखते हैं इन tempered glass हों में क्या जमेला है तो फ्रेंट जब हम फोन लेते हैं न तो सबसे पहले हमारे फोन पे जो tempered glass चड़ाता हो tempered glass नहीं स्क्रीन गार्ड चड़ाता है वह आती नॉर्मल एक पिन्नी टाइप में चड़ी हुई ठीक है और वह पिन्नी उस पे चड़ी रहती है दूसरा जड़ा देंगे जिस्से कि फोन नया बना रहेगा ठीक है तो वह तो टेंपरेरी आता है आप उसको परवानेंट मस्त समझे ला कि उसी tempered glass को लगा के वह तेंपर ग्लास को लगा कि आप हम इसा चलाओ ठीक है यह एकदम गलत है तो फ्रेंट्स अब मैं आपको this असदी मिए को लग बच्ट में कोई 20 रुपए का कोई 10 रुपए का कोसी 30 रुपए का कोई 40 रुपए का लग लग तरीके से चढ़ाते एं सबसे पहले हम सब्सक्राओ ठीक है अब इन में भी क्या है कि अलग अलग वेराईटी सस्थे में भी यह जो नॉर्म सबसे हलकी वाराइटी होगी यह वाली इस तरह की यह होती है एक प्लास्टिक के स्क्रीन प्रोटेक्टर ना तूटे ना चटकेगा ना कुछोगा इसमें कुछ नहीं बीगरता फिक यह है यह वहीं ट्रेस से अपने फ़ान को बचाना खाली स्ट्रेस से तो आप के लिए यह वाला जो यह स्क्रीन प्रोटेक्टर प्लास्टिक वाला यह तक है अब दूसरे नंबर बात आती है हमारी ग्लास नौर्मल आइसे मोलेंगे तो कट करके टूट जाएगा टिक है यह उता है नौर्मल ग्लास ट्रंस्पिरेंट ग्लास ठीक है अब इस गिलास में क्या है कि यह सफता आता अधिकतर जो 90% लोग वह इसी गिलास को चड़वाते हैं लेकिन आपको बता दो कि यह जो यह तुरंत गिरते ही तूट जाता है और इसकी हाड़नेस कुछ भी नहीं है बहुत जल्दी एक लास तूट जाते हैं तो मैं आपसे रिकमेंट करें इस तरह का ग्लास ना जड़ाएं इसी में एक सस्ता ग्लास और आता है यह तो हो गया वाइट ग्लास ट्रांस्पिरेंट ग यह वाला यह आपका बिल्यू ग्लास है तो यह नॉर्मल ग्लास ही बस इस ग्लास में इस ग्लास में इतना अंतर है कि इस वाले ग्लास में जो बिल्यू ग्लास है इसमें बिल्यू ग्लास बिल्यू फिल्म एक इसमें लेयर लगा दी गई है इसमें बिल्यू लेयर अलग से गई है उससे क्या फाइधा मिलेगा हमारी आँखों को प्रोटेक्शन मिलती एंटी ग्लेर बन जाता है जो मुबाइल से हानिकारा इस लाइत निकलती है ठीक है दिस्प्ले से जो लाइट निकलती है वह घृ खराब करती है तो इस गिलास में बस एक लेयर और सबसे सस्ते में यह हमारा ब्लू टेंपर ग्लास इसके बाद आता है यह फिल्म और लगा दिजाती इसिसे बिल्यू आपको साइघ लिए बिल्यू बिल्यू चमक रहगा रहोगा ब्लू इसमें कुछ नहीं है नॉर्मल एक बिल्यू फिल्म इसमें और एड कर दिये इसी गिलास में अब यह बन गया हमारा बिल्यू गिलास यह तो होगे आपके सबसे सच्टे गिलास ठीक है यह वाला अरे यह वाला यह होगे आपके सबसे सच्टे गिलास अब आपका थोड़ा सा और किलिए कर दूं, बहुससे लोग बोलते हैं न गोरिला गलास वो इसी गिलास को गोरिला गलास बोलते हैं, इसको तोड़ो, फोडो, समझ रहूं न, प्लास्टिक कभी तूटेगी, नहीं तूटेगी, क्या तूटेगा आपका फॉन तूटेगा, तो मैं रिकमेंड कर वा ह जो गिलास है नंको ना चड़वाएं ठीक है इससे अच्छा सस्ते बजट में चड़वाना तो इस तरह के गिलास चड़वा लें यह सबसे सस्ते गिलास हैं जितने पैसे उसी हिसाब से आप आदमी को चीज मिलती है यह तो दुनिया का दस्तूर है ठीक है जैसी आप पैसा द एक पतला गिलास जीडो पंट 4 एम थोड़ा मूटा गिलास जीडो पौइंट 3 एमीम गिलास में बहुत से में यह सिकाइद होती है उसकी गल्लू बहुत खराब होती है वह इतनी परमानेंट इस्क्रीन पर चिपक जाते कभी कभी उसको चुड़ाते पर च्टाते से लिए कि कुछ पैसे बचाने की चक्कर में हम अपनी स्क्रीन से हाथ दो बैठते हैं तो मैं आपको रिकमेंट करूंगा इनकी जगे थोड़े महेंगे थोड़े कॉस्टली टेंपर ग्लास में ही इन्वेस्ट करें अपना पैसा ठीक है अपनी डिस्प्ले पे अपने फोन पे इसे थ अब सबसे पहली चीज तो मैं आपका एक कन्फूजन किलियर कर दो यह डी का मतलब क्या है यह जो डी बोलते हैं डी फाइव डी शिक्स डी सेवन डी एट डी नाइन डी इलेवन डी टैन डी इक्कीस डी पता नहीं कितने कितने डी बना दिये देखो अकॉर्डिंग टू सा डी डी डाइमेंशन से बोलते हैं ठीक है पहले जमाने में जो मॉवाइल आया करते थे उनकी स्क्रीन थी जो वो कुछ इस टैप की इस टैप ऐसे चौक और बिलकुल ठीक है तो इन गिलास इन गिलासों में कोई कर्व नहीं था कोई गुलाई नहीं थी उसके बाद टेंपर उनकी जो स्क्रीन ते उसमें थोड़ा सा ऐसे कर्व दे रिया यह आला कर्व ठीक है। पहले टूड़ी गिलास आये इन वाले जो गिलाश थै इनको बूलते टूड़ी गिलास ठीक है उसके बाद फोनिटी आये करते थे वो उनोंपर घ्लास एक घुदी चड़़ते थे उस इनको थोड़ा गुलाई में दे दिया तो इनको बोल दिया हमने 2.5D 2.5D ठीक है उसके बाद जो खोज हुई वह हुई कुछ फोन ऐसे आने लगे जिनकी इनके साथ साथ यहां से पूरी स्क्रीन भी कर्म में होती है जैसे शेमसंग की आते है शिसरी ऑर भी फोन आते हैं जिनकी कर्म में स्क्रीन होती है तो वह होगा थी धी स्क्रीन कुन सी 3D उनके लिए ग्लास कौन से चड़ेंगे 3D टेंपर उसके बाद अब जो उपर आ गए 5D 6D 7D वो सबसे फेक मार् बड़ा के आप से ज्यादा पैसे कमाना मोटेव है बस और कुछ नहीं है डी जो है असली वो 3D तक है बस उसके बाद इतने भी गिलास है ना इनमें कोई कोई बीच चिपका दो पांसो डी चिपका दो कुछ नहीं है उसे साइट डिफिक रीजन जो बेक रहे हैं उनको कुछ नहीं बता क्यों कमपनी परचार कर रही है बस अपना बेकने के लिए नहीं तरीके बना रखे उन्होंने ठीक है तो अब डी में कंफ्यूजन मत हो ना डी की का मतलब ही है दूसी चीज आती है Tempered Glass क्या हमारे phone की screen को टूटने से बचाता है तो मैं आपको एक बात आपका doubt बहुत क्लियर कर दूं आप किसी भी तरह का Tempered glass लहो और के यूंसी भी तरह का आपका जो तेमपट्र गिलास है वो आपकी स्क्रीड़ने से नहीं बचाता यह एक जोटी आप्सडेश ऐरा कि स्क्रीड़ अने से बचाता है यह तरह के होते हैं तरह में दागा लिया उससे scratch मारा, scratch पड़ेगा नहीं पड़ेगा, हमने कोई चक्कु लिया उससे scratch मारा, कोई hard और यूचीज उससे scratch मारा, तो यह जो tempered glass की variety है ना, वो scratch से बचाने के लिए कि हमारा जो phone है, वो कितने तरह के scratch को जहिल सकता है, जैसे चाबी से scratch करा हमने, तो चाबी होगी, उसकी हिसाब से आपका glass आएगा, बस यह 11D type की glass आते हैं, यह क्या होते है, पूरी screen को cover कर लेते हैं, पता है नहीं चलता phone पे glass चड़ रहा है, नहीं चड़ रहा, ठीक है 11D, 5D, 6D, कोई भी ले ले लेना, 3D से बड़ी technology तो अभी तक आई नहीं है, ठीक है, यह चा हो एक से 10, मैं आपको list देखा दोंगा कि hardness किसकी कितनी capacity है, 1H का मतलब क्या है, 2H का मतलब क्या है, 3H का मतलब, मतलब कितनी hardness को जहिल सकता है, उस पे screen पे, कितनी scratch, कितनी hard चीज से अगर उस पे scratch पढ़े तो उसको जहिल सकता है, उसको हम H बोलते है, simple, D समझ में आ गया, H समझवाएगा, अब tempered glass हमारे वो चली रहे है, ठीक है, हमारे जो tempered glass चल रहे थे, यह हमारा 11D glass है, phone को पुई तरह से curve कर लेता, अगर इसी यह transparent है, 11D glass, अगर इसी में blue film की layer चड़ा दी जाए, तो यह blue 11D glass बन जाएगा, simple, और कोई दिक्कत तो नहीं है, और इसी glass को, अ जरूर मिल जाएंगे आपको, क्यों, gorilla glass का मतलब क्या है, कि जो glass टूटे ना, और जो pin नहीं है, प्लास्टिक है, तो इससे बहतर है कि आप glass डलवाओ, glass ना कि यह plastic, gorilla के नाम पे ठगो मत, ठीक है, यह यह बात आपको समझवाएगी, यह हमारा 11D glass, इसमें क्या है, यह पू glass तो डलवाए, ठीक है, और 11D में वो ही, अगर फिल्म चड़ा जाएंगे, बिल्यो 11D glass हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है, नमबर वन पहला benefit है, कि यह देखने में अच्छा लगता है, नमबर टू, इसकी signing थोड़ी ज्यादा अच्छी होती है, नमबर तरी, यह पू matte tempered, इसके बाद जो third variety आते हैं, वो आती है, matte tempered, matte tempered उन लोग के लिए ठीक है, जो gaming करते हैं, जिनके उंगलियों के निसान इस पे रह जाते हैं, ठीक है, यह पहले से ही खुरदरी-खुरदरी सी हो लगती है, देखने में, इसमें पता कि हमारे जो fingerprint के निसान है, वो रहत लिए तो यह होगे हमारा unbreakable, ना तूटने वाला, यह कभी ना तूटने वाला, ठीक है, यह हमारा कभी ना तूटने वाला, यह matte tempered है, यह कभी ना तूटने वाला, इसी में अगर हम glass add कर दें तो यह matte tempered भी रहेगा, और glass भी होगा, वो उससे ज्यादा बहतर है, वो जो जो scratch है हाड scratch को सहन करने की च्छमता ज्यादा हो जाती जिसे में ग्लास लग गया ठीक है अब इसी में ग्लास भी है या फ्र अपना में ट्यम फिल्म जाएगी टीक है यह जिए ग्लास है आपको बता दिए यह किसके काम के लिए इस पे निशान ना ना बनें हम कोई चीज चला रहें हैं पंचला रहें हातों में पसीना आजाता है तो उंग्लियों के निशान ना पड़े उस चीज के लिए है बेभा घंके मेरे समय हैं तो आप लोगों को यूज में लेते हैं तो अब आप लोगों को बतातों जो सबसे बहुतरीं ग्लास उसकी वराइटी आम मैं आपको बता रहा हूँ वह आता है super D plus या D plus के नाम से तेंपर गलाश दी पिलस या super D प्लस के नाम से तेंपर्ड ग्लास आता है उसकी जो quality है वो मुझे बड़ी बहतरीन लगती है वहई gloss होता हुसमें चमक होती है उसमें जो एच्च बता रहा था मैं उसमें हार्डनेस को जहिलने की छंदा जाद होती है जल्दी सी स्क्रैच नहीं लगता तेक है वो पूरे अच्छी ते उसकी जो ग्लू की क्वाल्टी अंदर जो अधैसे जिसे चिपकाने के लिए यूज में लेते हैं जिसे टेंपर हमारे फॉन पे चिपकता है उसमें अधैसे यूज होता है वह बहुत बहुत क्वाल्टी का यूज होता है डी पिलस या सुपर डी प्लस में ज्यादा तर इसी टेंपर गिलास को आपके फॉन के लिए रिकमेंड करूंगा अगर आपको आँखों से रिलेटरी कोई समस्या रहती है तो आप ज्याइब आपको क्या करना है कि उसमें बिल्यू फिल्म वाला डी प्लस ले ले लेना उससे आपकी Anti-blue भी रहेगा इंटी भी रहेगा जिससे आपकी आँख भी खराब नहीं होंगी फॉन जो डी प्लस गिलास है ना उससे देखने में भी अच्छा रगता है उसमें ज्या इसमें पर ग्लास ही आएगा समझ रहे हो ना प्लास्टिक में ती चमक नहीं होती जितनी ग्लास में होती है तो उसमें अच्छी क्वाल्टी का ग्लास ही आएगा सुपर डी प्लस या डी प्लस ठीक है समझे ना मैं जिसको रिकमेंड करूंगा अगर आपके फॉन का डी प्लस यह सूपर डी प्लस ग्लास मिल रहा है वही आपने फान पर लगाओ अच्छा वाला पता नहीं कौपी तो किस-किस चीज किया जाती है ठीक है डी प्लस यह सुपर डी प्लस मेरी पहली रिकमेंडेशन है इसको अपने फान पर जरूर लगवाएं उसके बाद आजाते हैं हमार ग्लू टेमपर के लिए सजेस्ट करता हूं कि वह अपने फॉन पर ग्लू टेमपर चड़वाएं उनके लिए ज्यादा बढ़िया है नहीं तो सबसे बहतरीन जो ग्लास मुझे लगा है अब तक का वो लगा है सुपर डी प्लस कुछ भी चीज एक ही है सुपर डी प्लस कहते ह बात एक ही है लेकिन वो जो ग्लास है वो मुझे सबसे बहतरीन लगा है मैं आपको सला दोंगा वही ग्लास आप अपने फॉन पर चड़वाएं वह वह ग्लास आपके फॉन के लिए ज्यादा फाइदेमंद है नंबर वन उसमें चमक जादा है नंबर दो पूरी स्क्रीन को कबर करता है नंबर त्री उसकी जो अधैसे बेज़ो ग्लास को चिपकाने का अधैसे उसमें यूज करा करती है कंपनी वह बड़ी बहतरीन क्वालिटी का है नंबर चार वह उसमें जो इसक्रेच वगएरा से रिजिस्टेंट के लिए जो प्रोटेक्शन है वह ज्यादा है उसकी हाड़नेस का लेवल बहुत ज्यादा है ठीक है फ्रेंट्स जो जिन फॉनों की स्क्रीन 3D है ठीक है आपके फॉन की स्क्रीन 3D नहीं है जिन फॉनों की स्क्रीन 3D है कर्व में है पूरी फुल डिस्प्ले ही कर्व में है ज्यादा कर्व में है उन पे जो नॉर्मल टे लगाना वरना जिनके फोनों पे डी प्लस ग्लास अच्छे से लग सकता है तो आप डी प्लस या सूपर डी प्लस ग्लास ही अपने फोन पे लगवाएं सबसे सस्ता टेंपर जो मैंने आपको दिखाया था लगवाने से ना लगवाने से तो उसमें फायदा है पर प्लास्टिक लाग लास इन फौन में ही कमपनी पीछे से इन विल्ड करके देती है वह बात बात पच्टी नहीं है तो मैं आपको यही चला दोंगा सुपर D-Plus ओन्त ग्लाइब मैंने आप तक बाते बहुंद आपको यही गलास प्रिकमेंड करोंगा और मिर्यर टेंपर इस तक में अपने सीसे की तरह चमकते हैं पर फेश भी देख लेते हैं वह देखने में अच्छे लगते हैं लेकिन वह एक तरह से वेराइटि वह की है हैं तो में जयादा सौ Everybody में ने सह एक्छा में यहीं काऊंगा वह जो चमक वाले स्म्लम्य स न वह आपको सब्सक्राइब्ण भेशसरी बात पता हो न पता हो मिरर जो छोथी हो सोगमेल अच्छा लगता ये इसे हमारी आङons धरता उनसे हमारी आखे खराऊ होती है तो हमारी मेरी बेस्ट रिकमेंडेशन रहेगी सुपर डी प्लस ग्लास आप अपने फॉन पे लगवाएं मैं आपको सारी वेराइटी दिखा दी सारी चीजे बता दी टेंपड़ ग्लास के बारे में ठीक है गैमिंग वाले जो लोग हैं गैम इस फिल्म होती है वो किसी जिस टेंपड में उसको एड़ कर देंगे वह बन जाएगा बस सिंपल ओके फ्रेंड्स जहांता कैं आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी इसी तरह की और जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं किसी नेक्स्ट इस वीडियो में एक नई इन्फॉर्मिशन के सब्सक्राइब तब तक के लिए टाटा वाई वाई फ्रेंड्स